Hello friends, welcome my YouTube channel में आपका स्वागत है। फिर से मैं एक नई वीडियो के साथ आ चुके हैं, अपडेट वीडियो के साथ आ चुके हैं। आज की जो वीडियो होगी आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही प्यारी सी जो अपडेट है वो आप सभी साथियों के साथ लेकर आ चुका हूँ। यानी कि फिर से आप सभी साथियों के लिए बात करेंगे जिस चीज़ का आप वेट कर रहे थे, यानी कि आपको नर्सिंग की वैकेंसीज, यानी कि 2024-25 के अंदर आपकी जो कम्प्लीटली नर्सिंग की वैकेंसियाँ हैं उसके बारे में यहाँ पर क्या करने वाले हैं आप सभी साथियों के साथ यहाँ पर डिस्कस करूँगा। कौन-कौन सी वैकेंसियों के आपके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो रखे हैं प्रेजेंट में, कौन-कौन सी अपकमिंग वैकेंसियाँ हैं, कौन-कौन सी आपकी परमानेंट है, कौन सी कॉन्ट्रैक्चुअल वैकेंसियाँ हैं, सारी वैकेंसियों के बारे में वन बाय वन आप सभी के साथ यहाँ पर चर्चा करने वाला हूँ। डिटेल में चर्चा करूँगा आप सभी साथियों के साथ। सबसे पहले देख लीजिएगा कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर यानी कि जो सी एच ओ की वैकेंसी है उसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। यूपी सी एच ओ यानी कि उत्तर प्रदेश सी एच ओ चौहत्तर सौ पदों के ऊपर आपकी भर्ती है वो जारी है। फिलहाल में एप्लीकेशन फॉर्म इसके स्टार्ट है। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। जिन साथियों ने एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप नहीं किया है वो भर सकते हैं। उसके बाद में बात करेंगे बिहार सी एच ओ के बारे में, तो बिहार सी एच ओ की आपकी 4500 पदों के ऊपर जो आपकी वैकेंसी है इसके भी आपके एप्लीकेशन फॉर्म फिलहाल में स्टार्ट हैं, यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म शुरू हो चुके हैं। अगर आप भरना चाहते हैं तो आप बिहार सी एच ओ के एप्लीकेशन फॉर्म भी आप यहाँ पर भर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में हम नेक्स्ट यहाँ पर चर्चा करेंगे। आप सभी को पता है kgmu nursing officer यानी कि जो किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी है लखनऊ के अंदर, उसकी तरफ से आपका जो शॉर्ट नोटिफिकेशंस है वो आपका रिलीज हो चुका है। काफ़ी सारी साथियों ने देख लिया होगा। kgmu का जो शॉर्ट नोटिफिकेशन है ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आ चुका है। अगर आप ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करेंगे तो आपको शॉर्ट नोटिफिकेशंस देखने को मिल जाएगा। मैं आपको बता दूं 1500 प्लस आपकी भर्तियां हैं वो आपको देखने को मिलेंगी। परमानेंट भर्ती रहने वाली है kgmu के अंदर। 1500 से लेकर और 3000 के बीच में वैकेंसियां आपको देखने को मिलेंगी। इस पर, इस बार आपकी kgmu के अंदर सबसे धमाकेदार भर्ती रहने वाली है, इस चीज़ को आप बिल्कुल भी ना भूलें। उसके बाद में यहाँ पर देख लीजिएगा नेक्स्ट हम जो सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे बड़ी यानी कि नर्सिंग फील्ड की जो सबसे बड़ी भर्ती है नॉरसेट 8 यानी कि एम्स नॉरसेट 8 आपका आएगा, जिसके अंदर 2000 प्लस आपकी वैकेंसियाँ आपको देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। परमानेंट भर्ती रहने वाली है, कोई भी कॉन्ट्रैक्चुअल भर्ती आपको यहाँ पर नहीं देखने को मिलेगी नॉरसेट 8 के अंदर, ठीक है। उसके बाद में हम बात करेंगे सबसे कॉम्पिटिटिव और जो सबसे टफ होता है राजस्थान सी एच ओ, ठीक है, यानी कि राजस्थान सी एच ओ आपकी अपकमिंग वैकेंसी है। फरवरी के अंदर इसके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होंगे, ये चीज़ भी मैं आपको बता देता हूँ। फरवरी फर्स्ट के अंदर या जनवरी लास्ट के अंदर एप्लीकेशन फॉर्म की स्टार्टिंग होने वाली है। 5000 यानी कि 5500 के आसपास आपकी जो भर्तियां हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगी। सी एच ओ के साथ साथ राजस्थान स्टाफ नर्स की वैकेंसियां हैं वो भी आपकी यहाँ पर रिलीज होंगी और ये, ये भी आपकी जनवरी या फरवरी के अंदर ही रिलीज होने वाली हैं। एक आपको सबसे बड़ा खुलासा कर देता हूँ इस वीडियो के अंदर।
कि राजस्थान की जो स्वास्थ्य विभाग की भर्तियाँ हैं, राजस्थान के अंदर स्वास्थ्य विभाग की भर्तियाँ इस बार जो 2024 और 25 के सेशन के अंदर अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो 2024 और 25 के सेशन के अंदर जनवरी और फरवरी के अंदर राजस्थान के अंदर स्वास्थ्य विभाग की जो भर्तियाँ हैं वो आपको देखने को मिलेंगी और बहुत ही ज़्यादा मात्रा में आपकी भर्ती रहेंगी। ये मान लीजिए आप पंद्रह से हज़ार प्लस आपकी जो स्वास्थ्य विभाग की भर्तियाँ देखने को मिल जाएंगी, जिसके अंदर सीएचओ और नर्स की वैकेंसियाँ, इसी के साथ साथ आपको काफ़ी अलग डिपार्टमेंट की वैकेंसियाँ भी आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। उसके बाद में जो सबसे बड़ा खुलासा करने वाला हूँ कि नॉर्सेट एट के अंदर कौन कौन से चीज़ें सम्मिलित होंगी, कौन कौन से सेंट्रल गवर्नमेंट, कौन कौन से state government hospital, central hospitals कौन कौन से सम्मिलित होंगे। तो मैं आपको बता दूं एट प्लस यानी कि आठ प्लस आपके सेंट्रल जो हॉस्पिटल हैं वो आपके नॉर्सेट एट के अंदर इंक्लूड होने वाले हैं, जिसके अंदर कौन कौन से रहेंगे, इंपॉर्टेंट काफ़ी सारे हैं, लेकिन आपको मैं बता देता हूँ। सफदरजंग होगा, ठीक है, चिल्ड्रंस एल एम एच वी होगा, N I T R D होगा। इसके अलावा आपको मैं बता दूं आर एम एल भी यहाँ पर इंक्लूड होने वाला है और आर एम एल की तरफ से बड़ी ही धमाकेदार भर्तियाँ इस बार आपको नॉर्सेट एट के अंदर इंक्लूड होते दिखेंगी। उसके बाद में हम बात करेंगे जिस चीज़ के बारे में अपकमिंग वैकेंसी और कहाँ पर आने वाली है, तो S G P G I, JIPMER, RIMS, इसके अंदर भी आपको अपकमिंग वैकेंसियाँ देखने को मिलेंगी। इनकी अभी डेट है वो एप्लीकेशन फॉर्म या फिर आपकी जो पोस्ट है वो अभी डिसाइड नहीं कर सकते कि इन तीनों के अंदर कितनी आपकी पोस्ट आ सकती हैं, क्योंकि अभी तक यहाँ पर ये डिसाइड नहीं हुई है या फिर चीज़ें या इन्फॉर्मेशन नहीं मिली है पोस्ट से रिलेटेड। तो उसके बाद में अपकमिंग सी एच ओ की वैकेंसीज के बारे में डिस्कस कर देता हूँ। ये आपके लिए सबसे जेन्युइन और सबसे खास इन्फॉर्मेशन होने वाली है, तो आप यहाँ पर देख लीजिएगा। एम पी सी एच ओ की वैकेंसी है, बहुत ही जल्द ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज होने वाला है आप सभी साथियों के सामने, और ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज होते ही आपको इस चैनल के माध्यम से मिल जाएगा। झारखंड सी एच ओ की वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी, बहुत ही जल्द नोटिफिकेशन आएगा। गुजरात सी एच ओ की वैकेंसी, जिस चीज़ का आप काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे या फिर जिस चीज़ के लिए आप रेगुलरली वेट कर रहे हैं, हरियाणा सी एच ओ की भर्ती कि हरियाणा के अंदर जो सी एच ओ की भर्ती है वो कब तक देखने को मिलेगी। तो आप सभी साथियों को मैं बता दूं, हरियाणा सी एच ओ की वैकेंसी 2024 और 25 के सेशन के अंदर बहुत ही बड़े पदों के साथ आने वाली है। और आप सभी साथियों को पता है कि हरियाणा के अंदर सी एच ओ की जो वैकेंसी की जो सैलरी है वो सैलरी आपकी बहुत ही ज़्यादा रहती है और बहुत ही अच्छी खासी जो सैलरी है वो आप सभी साथियों को यहाँ पर देखने को मिलती है। तो ये आपके लिए क्या रहेगी, सबसे जानदार और सबसे धमाकेदार जो अपडेट है वो आपकी रहने वाली है। आप सभी मैंने बता दिया कि नर्सिंग फील्ड से कौन सी भर्तियों के एप्लीकेशंस फॉर्म हाल फिलहाल में स्टार्ट हैं, कौन सी भर्तियों के एप्लीकेशंस फॉर्म भविष्य में स्टार्ट होंगे, ये सारी चीज़ मैंने आपको बता दी है। अगर फिर भी कोई वैकेंसी अगर छूट गई है इस लिस्ट के अंदर तो आप बिल्कुल से क्या कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं कमेंट बॉक्स के अंदर, जिससे आप सभी साथियों को पता लग सके या फिर हमें भी पता लग सके कि कौन सी वैकेंसी फ़िलहाल में जारी है जो हमसे छूट चुकी है। बाकी मैंने कंप्लीटली लगभग जहाँ तक हो सके जितनी वैकेंसियाँ आने वाली हैं या फिर जितनी वैकेंसियाँ हाल फिलहाल में चल रही हैं उन वैकेंसियों को मैं यहाँ पर मेंशन कर दिया है कंप्लीटली आपके बारे में। अपकमिंग वैकेंसी की जिनकी जेन्युइन इन्फॉर्मेशन थी उनकी पोस्ट भी मैंने आपको बता दी है, और जो अपकमिंग वैकेंसियाँ हैं जिनकी पोस्ट के बारे में नहीं पता था उनके बारे में अभी पेंडिंग में रख दिया है। बाकी सी एच ओ के अंदर अपकमिंग सी एच ओ की वैकेंसी आपकी कौन कौन सी रहेंगी वो चीज़ भी आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन मैंने आपको शेयर कर दी है इस वीडियो के अंदर, नर्सिंग फील्ड से रिलेटेड कंप्लीटली अपडेट दे दी है। आपको बताऊं कि ये जितनी भी वैकेंसियां हैं इन वैकेंसियों के अंदर अगर बात करेंगे कि कौन-कौन कैंडिडेट एलिजिबल्स रहेंगे एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, तो यहाँ पर देख लीजिएगा इसके अंदर जो जीएनएम कैंडिडेट हैं वो भी इस वैकेंसीज को अप्लाई करेंगे, बीएससी नर्सिंग कैंडिडेट हैं वो भी इस वैकेंसीज को अप्लाई करेंगे, पोस्ट बीएससी नर्सिंग कैंडिडेट भी इस वैकेंसीज को अप्लाई करेंगे और एमएससी नर्सिंग कैंडिडेट भी क्या करेंगे इस वैकेंसीज के लिए एलिजिबल्स रहेंगे। यानी कि नर्सिंग के अंदर डिग्री से लेकर और डिप्लोमा तक के जो सभी कैंडिडेट हैं वो इन वैकेंसियों के लिए एलिजिबल्स रहेंगे, इन पोस्ट को क्या करेंगे अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि इन वैकेंसियों को यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में एज लिमिट मैं आप बता दूँ अठारह से तीस ईयर इन वैकेंसियों की सभी वैकेंसियों की मिनिमम एज लिमिट देखने को मिल जाएगी। Minimum age limit अट्ठारह ईयर, मैक्सिमम एज लिमिट तीस ईयर रहेगी। सभी वैकेंसियों के अंदर आपकी एज रिलैक्सेशन भी आपको देखने को मिलेगा। अलग अलग कैटेगरी वाइज आपका रिलैक्सेशन रहने वाला है। आप सभी साथियों को पता ही होगा कि अलग अलग कैटेगरी वाइज रिलैक्सेशन देखने को मिलता है। जैसे एससी और एसटी कैटेगरी है उनके लिए आपको फाइव ईयर का रिलैक्सेशन रहता है। जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए टेन ईयर का रिलैक्सेशन रहता है और आपकी जो ओबीसी कैंडिडेट है ओबीसी कैंडिडेटों को भी यहाँ पर रिलैक्सेशन मिलता है और आपको थ्री ईयर का जो ओबीसी कैंडिडेट है उनको रिलैक्सेशन यहाँ पर प्रोवाइड करवाया जाता है। ठीक है, ये तो आपका क्या हो गया रिलैक्सेशन हो गया जो कि आपको अलग अलग कैटेगरी वाइज देखने को मिलता है। अब हम बात करेंगे कि अपकमिंग वैकेंसियाँ 2024-25 की कब तक भरी जाएंगी या फिर कब तक इनकी एप्लीकेशन फॉर्म की स्टार्टिंग होगी। तो मैं आपको बता दूं इनके अंदर लगभग 60% जो वैकेंसियां हैं वो आपकी फरवरी के आसपास स्टार्ट होने वाली हैं। SGPGI की वैकेंसी हमेशा फरवरी के अंदर आती है, तो हो सकता है इस बार आपको 1426 जो पदों को पेंडिंग पद चल रहे थे SGPGI के, हो सकता है उनका नोटिफिकेशन आपको फरवरी के अंदर देखने को मिल सकता है। ये चीज़ आप बिल्कुल से मेंशन कर लीजिएगा। SGPGI के अंदर 1426 पदों के ऊपर जो भर्ती थी वो आपकी पेंडिंग में चल रही है, हो सकता है वो फरवरी के अंदर पूरी करवाई दी जाए। बाकी आपकी अप्रैल के आसपास, अप्रैल और मई के आसपास आपकी ये भर्तियां हैं लगभग लगभग कंप्लीटली हो जाएंगी। 80% अबाउ भर्तियां यहाँ पर कंप्लीटली हो जाएंगी। बाकी आपको ये लिस्ट मैंने शेयर करना बहुत ही ज़रूरी था आप सभी साथियों के लिए, क्योंकि कुछ साथी हैं जिनको अभी नहीं पता था कौन-कौन सी भर्तियां चल रही हैं, कौन-कौन सी नहीं चल रही हैं, किन के एप्लीकेशन फॉर्म भर चुके हैं, किन के नहीं भर चुके हैं। तो ये जो लिस्ट है या फिर ये वीडियो है आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगी, आपके लिए बहुत ही वीडियो अच्छे से शानदार से शेयर करना। तो आपको क्या करना होगा, आप सभी के लिए इतनी मेहनत के साथ एक मिक्स वीडियो लेकर आया हूँ, तो आप सभी साथियों का एक काम रहेगा कि वीडियो को दोस्तों के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा फैला दें, यानी कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना होगा। शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना होगा, जिससे ऐसे ही अपडेटेड वीडियो और ऑल ओवर ऑल ओवर इंडिया की नर्सिंग की जितनी भी वीडियो हैं आप सभी साथियों के सामने पहुंचती रहें, ऐसे ही अपडेटेड वीडियो आपके सामने आती रहें। बाकी आपको मिलते हैं कोई नई अपडेट के साथ, कोई नई वीडियो के साथ। तब तक आप अपना ख्याल।